Welcome students and teachers. आज हम लेसन थ्री पे पहुंच गए हैं और लेसन थ्री का टाइटल है द joy of giving, देने का आनंद। यूजुअली लोगों को लगता है कि पाने में बहुत आनंद है, मुझे चीज़ें मिल जाए, चीज़ें मिल जाए, दौलत शोहरत मिल जाए, name fame power post position मिल जाए, जब मुझे चीज़ें मिल जाएंगी तो मैं बहुत खुश हो जाऊंगा। लेकिन आज हम एक बहुत ही विशेष लेसन सीखने वाले हैं जो कि कई बुद्धिमान लोग इस बात को समझ पाते हैं, और वो है द joy of giving. आप सबने बिल गेट्स का नाम सुना होगा। Bill Gates is one of the richest person in the world. उनके पास दौलत है, शोहरत है, लेकिन जो जॉय है गिविंग का, उससे ज़्यादा ऊपर और कुछ नहीं है। तो हमने इतना कुछ पाया है, हमें अच्छा लगा, लेकिन जो जॉय, जो खुशी दे करके मिलती है, वो पाने की खुशी से बहुत ज़्यादा है। इसलिए मेलिंडा गेट्स और बिल गेट्स ने ये डिसाइड किया है कि वो अपनी वेल्थ का 90% डोनेट कर देंगे, बाकी 10% वो अपनी बेटी को देंगे ताकि वो पढ़ाई लिखाई कर सके, अपना जीवन जी सके अच्छे से। लेकिन 90% वो दान देने वाले हैं अनाथ आश्रम में, मंदिरों में, चर्चेज में, वृद्धाश्रम में और ऐसी कई जगहों पे वो दान देंगे, क्योंकि देना ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी है और दे करके जो खुशी मिलती है वो पाने की खुशी से बहुत ज़्यादा है। आप सबने जॉर्डन रिवर का नाम सुना होगा। तो जॉर्डन नाम की जो रिवर है, ये दो रिवर्स में आगे जाके डिवाइड होती है। एक है द रिवर ऑफ गलीली और दूसरा है द डेड सी। जो रिवर ऑफ गलीली है, इसमें तो फ्लोरा है, फौना है, इसमें पेड़ पौधे भी हैं, मछलियाँ भी हैं, इसमें जीवन है। और दूसरा है डेड सी, यानी कि उसके अंदर जीवन नहीं है। इतना ज़्यादा नमकीन पानी है डेड सी का कि उसमें जीवन पनप ही नहीं सकता। पर ऐसा क्यों है कि जॉर्डन रिवर से पानी दोनों को मिलता है, डेड सी को भी और रिवर ऑफ गलीली को भी, लेकिन रिवर ऑफ गलीली के अंदर प्राण है, जान है, उसमें मछलियाँ हैं, उसके अंदर पेड़ पौधे हैं, लेकिन डेड सी में तो प्राण बिल्कुल भी नहीं है, उसमें एक भी लिविंग एंटिटी सर्वाइव नहीं करती। ऐसा क्यों है? क्योंकि रिवर ऑफ गलीली के अंदर जो भी जॉर्डन रिवर से पानी आता है, रिवर ऑफ गलीली आगे उसको बांट देती है, औरों को दे देती है, चाहे वो खेत खलियान में देना हो, चाहे डैम्स में देना हो, चाहे घरों में सप्लाई करना हो, तो वो अपने पानी को दे देती है। तो उसमें फ्रेश पानी आता रहता है और वो फ्रेश पानी को आगे देती रहती है, और इस प्रकार से रिवर ऑफ गलीली के अंदर ताजगी रहती है। दूसरी तरफ जो डेड सी है वो किसी को कुछ नहीं देता। तो डेड सी में पानी इकट्ठा होता रहता है, पानी इवेपोरेट होता है, लेकिन नमक वहीं बना रहता है। तो इसलिए वो इतना ज़्यादा नमकीन पानी है कि उसमें फ्लोरा, फौना और लाइफ पनप ही नहीं पाती। तो क्योंकि डेड सी किसी को कुछ देता नहीं, इसलिए वो डेड सी है। लेकिन रिवर ऑफ गलीली के अंदर प्राण है, जान है, इसीलिए क्योंकि रिवर ऑफ गलीली अपने पानी को आगे बांट देती है। And that is the joy of giving. जब हम देते हैं तो हमें प्राण आते हैं, जब हम देते हैं तो हमको खुशी मिलती है। किसी की आपने हेल्प की हो, आप रिमेंबर करें उस पल को, आपको कितना अच्छा लगा। जब आपने बड़े निस्वार्थ भाव से किसी की सेवा की, किसी की हेल्प की, तो आपको कितना अच्छा लगा।
हालाँकि कलयुग के प्रभाव में आज ऐसा हो रहा है कि हम देने की खुशी के बारे में नहीं जानते। एक समय ऐसा हुआ था कि दस रुपए का नोट था और दो हज़ार रुपए का नोट था, दोनों में बातचीत चल रही थी। तो दो हज़ार रुपए के नोट ने बड़े घमंड में आकर कहा, अरे तू टुच्चा दस का नोट, अरे तेरी क्या औकात रे, हमारे पास देख तीन तीन जीरो लगे हैं, टू जीरो जीरो जीरो, और तू क्या एक ही जीरो वाला वन जीरो। हमको देख बड़े बड़े बिजनेस टाइकून्स की जेब में घूमता हूं मैं, मैं हूं दो हजार रुपए का नोट और तू टुच्चा दस का नोट, हाँ, तेरी क्या औकात, तेरी कोई बिसात नहीं है रे। ऐसा नहीं है कि सब जगह तू ही तू है, एक ऐसी जगह है जहां तो तू दिखता भी नहीं है। दो हजार रुपए के नोट ने कहा, अरे ऐसी कौन सी जगह है जहां मैं नहीं दिखता, सब जगह तो मैं ही मैं हूँ, मंदिर की हुंडी में सिर्फ मैं ही नजर आता हूँ, तू तो नजर ही नहीं आता, क्योंकि लोग दो हजार रुपए का नोट दान नहीं करते, सिर्फ दस रुपए का फटा हुआ नोट ही दान करते हैं। तो कलयुग में लोगों के दान देने की प्रवृत्ति कम होती जा रही है। तो देना जानते ही नहीं, इसलिए देने का जो आनंद है इस बारे में वो अनभिज्ञ है, नहीं जानते, और सिर्फ पाने के जद्दोजहद में पूरी जिंदगी बिता देते हैं। आप देखिए भगवान हमको कितना कुछ देते हैं, भगवान ने हमको ये नेचर दी है, भगवान ने प्रकृति दी है हमें जिसके थ्रू हमें कितना कुछ मिलता है। लेकिन भगवान कभी भी हमसे फीस नहीं मांगते कि भगवान कहे देखो मैंने इतना कुछ दिया ना, अब मुझको पैसे दो। भगवान कभी कुछ नहीं मांगते। भगवान ने हमको कितना कुछ दिया है। सो हमें गिविंग तो भगवान से सीखनी चाहिए जो इतना कुछ देते हैं हमें, जो भगवान जो हमारे परमपिता के समान है, नेचर जो हमारी माँ के समान है, जो हमें कितना कुछ देते हैं लेकिन हमसे कुछ भी रिटर्न में नहीं मांगते। So giving is a very important act. जैसे कि हमको खाना भी गरीबों में बांटना चाहिए, देना चाहिए हमें, लेकिन खाना नहीं, खाने से ज़्यादा ज़रूरी है हम लोगों को प्रसादम दें, यानी कि जो भी खाना है उसको पहले भगवान को अर्पित करें कि हे प्रभु इसमें आपकी कृपा मिला दीजिए, और फिर इस कृपा को हम जब गरीबों में बांटेंगे तो गरीबों का पेट भी भरेगा, और क्योंकि उस खाने में भगवान की कृपा मिली हुई है तो अब वो बन गया है प्रसादम। तो जो गरीब लोग हैं उनके बुरे कर्मों की वजह से आज जो दुख पा रहे हैं उनके बुरे कर्म भी रेक्टिफाई हो जाएंगे। तो इस तरह से हमको चैरिटी करनी चाहिए, तो भगवान की ग्रेस को मिला करके देनी चाहिए। हमें चैरिटी ऐसे नहीं करनी चाहिए कि हम भगवान की ग्रेस से अलग इंडिपेंडेंटली कोई चैरिटी करेंगे। ना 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 ना, हमें जो भी सेवा करनी है समाज की, हमें जो कुछ भी देना है उसमें भगवान को इंक्लूड जरूर करना है। And when the grace of the Lord gets added to any kind of good act, then that act becomes transcendental. हमारे अच्छे काम दिव्य हो जाते हैं जब हम भगवान के संपर्क में रह करके अच्छे काम करते हैं। एक और भी दान है जो कि हमें करना चाहिए, देना चाहिए, वो है ज्ञान का। हमें दिव्य ज्ञान देना चाहिए, जैसे कि भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया। Arjun was so confused, Arjun was so depressed, लेकिन भगवान ने जैसे ही उनको ज्ञान दिया, he was immediately he was informed, yes अब मुझको दिव्य ज्ञान मिल गया है, अब मैं रेडी हूं।
लाइफ के चैलेंजेस को फेस करने के लिए। तो इसलिए हमको स्पिरिचुअल नॉलेज भी देनी चाहिए। एक नॉलेज जो कि हमको स्कूल में मिलती है, जैसे कि हम आगे जाकर अपनी लाइवलीहुड कमाते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके अलावा एक ऐसी नॉलेज जो कि स्क्रिप्चर्स की नॉलेज है, जो कि भगवान की नॉलेज है, भगवान से प्यार कैसे किया जाए ये नॉलेज है, ये भी हमें दुनिया में देनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि नॉलेज तो शरीर की भी होती है और आत्मा की भी होती है, और हमें दोनों नॉलेज लोगों को देनी चाहिए ताकि लोग अच्छा करियर भी बनाएं और साथ साथ में उनकी आत्मा भी खुश रहे। एक समय हरे कृष्णा डिवोटीज़ एक ऐसी जगह गए थे जहाँ पर सुनामी आया था और उस सुनामी की वजह से कई हज़ारों लोग वो विक्टिम बने थे। उनके घर बाहर पूरी तरह से तहस नहस हो गए थे, उनके पास खाने का सामान नहीं था और पूरी दुनिया से उनको हेल्प आ रही थी ताकि वो लोग फिर से एक नॉर्मल ज़िंदगी जी सके। तो उस वक्त हरे कृष्णा डिवोटीज़ जाते थे और इस सुनामी एफ्लिक्टेड एरिया में वहाँ पर प्रसादी बांटते थे और साथ ही भगवान के नाम का कीर्तन भी करते थे। और भगवान के नाम का कीर्तन सुन करके ये लोग इतने खुश हो जाते थे, कहते थे वाह, आपने हमको एकदम डिप्रेशन से बाहर निकाल दिया। तो वहाँ जो एक आर्मी के मेजर जनरल थे, उन्होंने भगवान के भक्तों को कॉन्ग्रेचुलेट किया। उन्होंने कहा कि ये जो सुनामी विक्टिम्स हैं, इनको हेल्प तो पूरी दुनिया से आ रही है और वो बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोग जो सेवा कर रहे हैं भगवान के नाम का कीर्तन दे करके, इनको दिव्य ज्ञान दे करके, जिसकी वजह से ये लोग फियरलेस हो रहे हैं, ये लोग फिर से कॉन्फिडेंट हो रहे हैं कि हम ज़िंदगी फिर से शुरू कर सकते हैं, हमें आत्महत्या करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेवा है। This giving is also very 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 important. तो इसीलिए हमें हेल्प करनी चाहिए लोगों की, both on the bodily platform as well as on spiritual platform. दोनों तरह से हम जब लोगों की हेल्प करेंगे तो हम खुद बहुत ही ज़्यादा आनंद का अनुभव करेंगे। So joy of giving is far more than joy of achieving. So God has given us so much, let's try to give to others just like the river of Galilee, and in this way we will experience the joy of life. हम जिंदगी का वास्तविक आनंद उसका अनुभव कर पाएंगे। तो इस सेशन के ऊपर और सारे एनेक्डोट्स, स्टोरीज और एक्सरसाइजेस के लिए प्लीज़ ज़रूर पढ़ें valuesoflife. Thank you very much for nicely listening. Have a great day ahead. Shabba Khair, Sat Sri Akal, and a very loving Hare Krishna to all of you.